चुनाव, मत्दान का अधिकार सबसे बड़ी जन्मेदारी, CDPO का जागरुपता अभियानल तेघरा, बेहु सराय तेघरा लोगसभा चुनाव को लेकर प्रखंड बाल विकास परियोजना कार्याले की और से स्वीट पदाधिकारी CDPO प्रतिमा आचार्य के मित्रत्व में जागरुपता अभियान के तहट कई करह के कार्याप्रमों का आयोजन किया जा रहा है जिसमें मत्दाताओं की सीधी सहभागिता से उन्हें मत्दान के प्रति जागरुप करने के प्रयास किया जा रही है जिसके तहट मत्दाता पाटशाला, रैली, साइक राली, प्रभाद सेली, हर घर दस्तक, रंगोली प्रतियोगिता, महन्दी लगाओं मत्दान करो, समेट कई कार्यप्रम को कार्यर रूप दिया जा रहा है इसी के तहट शुक्रवार को बरौनी नगर परिशत शेत्र के मत्दान केंडर 172, 172 एवं 173 के पोशक शेत्र में मत्दाता बैठक सह पाटशाला का आयोजन किया गया चुनावी पाटशाला में ग्रामीनों को लोक्तंत ने मत्दान और मत्दाता के महत्व को समझाया साथ ही लोक्तंत के प्रतियास्था और जाग्रुक्ता बढ़ाने के लिए शपत दिलाई इस दोरान नवीन तथा पुराने मत्दाताओं के पास पहुँचकर 13 मई मत्दान के दिन नजदी की भूत पर अवश्य पहुँचने की बात कही गई सीवीत्यू प्रतियमा अचार्या ने कहा कि मत्दान का अधिकार बड़ी जिम्मिवारी है इसे जिम्मिवारी से निभाएं हम एक लोगतांत्रिक देश के स्वतंत्र नाग्रिक हैं। लोगतांत्रिक प्रणाली के तहस जितने अधिकार नाग्रिकों को मिलते ही, उन्हें सबसे बड़ा अधिकार है भोप देने का अधिकार। इस अधिकार को पाकर हम मजदाता कहलाते हैं। जिसके पास ये ताकत है व मेच शोटहरा की दर्जनों सेविका सहाय का वस्थानिय ग्रामी उपस्थित थे। सीविक्यू ग्वारा आंगन वाडी केंद्र पर सेविका ग्वारा बैनर पोस्ट एवं रंगोली सेहाम जनता को बोट देने के लिए प्रेरिक करने का निर्देश दिया गया। रामीलों के वीच नारा गया गया की सारा काम छोड़ दो पहले जाकर बोट दो का नारा बुरन हुआ। 13 मई लोगसभा चुनाब में शत प्रतिशत मत्दान हो इसके लिए कमर कसके तयार रहने की अपील की गई।